नमस्कार दोस्तों, I S P C zone में आप सबों का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप सबों के लिए Ecology से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर के आया हूँ। आपके परीक्षा के लिए बहुत ज़्यादा यह महत्वपूर्ण टॉपिक है, क्योंकि मैं हमेशा देखता हूं कि यहाँ से प्रश्न जो है UPPCS में पूछे ही पूछे जाते हैं, तो यह टॉपिक को जरूर आप कवर करके जाइएगा। तो चलिए हम लोग बिना देरी के वीडियो को शुरू करेंगे। यदि वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, दोस्तों से शेयर कर दीजिएगा ताकि उनको भी इसका फ़ायदा हो सके। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आगे आने वाला जितना भी वीडियो हो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। यदि आपको पीडीएफ प्राप्त करना है तो आप टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो जाएंगे, वहां पे इसका पीडीएफ आपको बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो देखेंगे आज का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से खाद्य श्रृंखला यानी फूड चेन का दूसरा पौष्टिक स्तर क्या है? तो देखिए, जो इसका पूछ रहा है दूसरा पौष्टिक स्तर, तो दूसरा इसका पौष्टिक स्तर कौन हो जाएगा? दूसरा पौष्टिक स्तर हो जाएगा चूहा। ठीक है, प्रथम में तो घास आएगा, दूसरा में क्या आएगा? चूहा आएगा। चलिए अगला प्रश्न है, उपर्युक्त खाद्य श्रृंखला इसमें से कौन है? उपर्युक्त जो है खाद्य श्रृंखला जो है सही क्रम में इसमें से कौन दिया गया है? तो सबसे पहले तो आएंगे कौन? सबसे पहले तो उत्पादक आएंगे, ठीक है, उसके बाद शाकाहारी आएंगे, उसके बाद फिर मांसाहारी आएंगे। तो इस प्रकार इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, प्राथमिक उपभोक्ता कौन होता है? प्राथमिक यहाँ पे उपभोक्ता की बात कर रहा है, तो प्राथमिक उपभोक्ता कौन होगा? प्राथमिक उपभोक्ता इसमें शाकाहारी होता है। ठीक है, याद रखेंगे शाकाहारी जो होता है वो प्राथमिक उपभोक्ता होता है। अगला प्रश्न है, इसमें से कौन पारिस्थितिकी तंत्र का जैविक संघटक नहीं है? यहाँ पे ध्यान देना है कौन सा जो है जैविक संघटक नहीं है। ठीक है, तो चलिए इसमें देखते हैं हम। तो इसमें पहला ऑप्शन में दिया गया है उपभोक्ता, दूसरा में है प्रोड्यूसर और तीसरा में दिया गया है अपघटक। तो ये तीनों तो होंगे, लेकिन इसमें जलवायु शामिल नहीं होगा। ठीक है, तो इस प्रकार सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, प्रकृति के क्लीनर्स इसमें से कौन है? प्रकृति के क्लीनर जिनको बोला जाता है, तो क्लीनर इसमें से कौन है जो कि प्रकृति को बिल्कुल साफ रखने का काम करते हैं? तो वह कौन हो सकता है इसमें? वो होगा विघटक। ठीक है, इसको प्रकृति के क्लीनर भी बोला जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सर्वाहारी नहीं है? कौन सा इसमें जो है सर्वाहारी नहीं है? तो यहाँ पे देखना है, चूहा सर्वाहारी है, चींटी भी सर्वाहारी है, भालू जो है ये भी सर्वाहारी है, लेकिन सांप इसमें जो है सर्वाहारी नहीं है। तो इस प्रकार सही उत्तर क्या होगा? Option D. अगला प्रश्न है, डॉक्टर ध्रुव ज्योति घोष किस क्षेत्र से संबंध रखते हैं? तो डॉक्टर ध्रुव जोशी घोष जो हैं वह कौन से क्षेत्र से संबंध रखते हैं? तो वह पारिस्थितिकी के क्षेत्र से संबंध रखते हैं। अगला प्रश्न है, एक खाद्य श्रृंखला में इसमें से किसकी आबादी सबसे अधिक होती है? इसमें जो है सबसे अधिक आबादी किसकी होगी? तो एक खाद्य श्रृंखला में जो है सबसे अधिक आबादी हो जाएगी उत्पादक का।
अगला प्रश्न है, खाद्य श्रृंखला में प्राथमिक उपभोक्ता और माध्यमिक उपभोक्ता के बीच अंतर क्या है? देखिए, प्राथमिक उपभोक्ता जो होता है वह पौधा को खाएगा, ठीक है, पौधे से संबंधित वो पौधा जितना भी होगा उसी को खाएगा। और माध्यमिक चाहे दूसरा उपभोक्ता कह सकते हैं, तो वो सब क्या खाएगा, तो दूसरा जो उपभोक्ता हो जाएगा वह पौधे भी खाएगा और क्या खाएगा, और, और वो मांस भी खाएगा, ठीक है ना, यानी विघटित पदार्थ को भी खाएगा। तो सही उत्तर क्या होगा, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, मिट्टी के दूषक जो सूक्ष्म जीवों को और पौधों को मारकर खाद्य श्रृंखला और खाद्य वेब को प्रभावित करते हैं उसे हम क्या कहते हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, उसको हम कीटनाशक कहते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, इकोटोन का अर्थ क्या होता है? तो इकोटोन का जो है अर्थ क्या होता है, तो इकोटोन वो है जहां दो बायो, बायोम मिलते हैं, ठीक है, उसको हम कहते हैं इकोटोन। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, पशुओं की प्रजातियां ज्यादातर डैश के कारण लुप्त प्राय हो रही है, ठीक है, पशु की जो प्रजातियां हैं वो किसके कारण जो है लुप्त प्राय हो रही हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, आवास विखंडन के कारण। अगला प्रश्न है, जीवों और पर्यावरण के बीच की अन्योन्य क्रिया के वैज्ञानिक विश्लेषण और अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो उसको जो है पारिस्थितिकी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पारिस्थितिकी। अगला प्रश्न है, पारिस्थितिकी तंत्र यानी इकोसिस्टम की संकल्पना को किसने परिभाषित किया था? तो पारिस्थितिकी जो तंत्र है इसकी संकल्पना जो है किसने परिभाषित किया था? तो इसको परिभाषित किया गया था आर्थर टॉन्सले के द्वारा, ठीक है, आर्थर टॉन्सले के द्वारा। अगला प्रश्न है, एक्वेरियम एक ऐसा पात्र है जिसमें जीवित मछलियां और जलीय पौधों को रखा जाता है। निम्न में से क्या एक्वेरियम के विषय में सही है? तो चलिए हम देखते हैं। तो पहला दिया गया है वह मनुष्य द्वारा निर्मित पारिस्थितिकी तंत्र है, बिल्कुल यह सही है, पहला तो हमारा इसमें ऑप्शन सही हो जाएगा। दूसरा है यह प्राकृतिक परितंत्र पारिस्थितिकी तंत्र है, यह गलत हो जाएगा। यह पारिस्थितिकी तंत्र नहीं है, यह भी गलत है। इसे केवल एक प्रजाति कहा जा सकता है, यह भी गलत है। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, बायोडाइवर्सिटी किसे संदर्भित करती है? तो बायोडाइवर्सिटी जो है वह किसे संदर्भित करेगी? तो बायोडाइवर्सिटी पृथ्वी पर जीवन की विविधता को ही जो है प्रदर्शित करती है, संदर्भित करती है। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, जैव विविधता क्या उल्लेख करता है? तो जैव विविधता जो है वह किसी क्षेत्र के संपूर्ण प्रजातियों को जो है वह उल्लेख करता है। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए।
अगला प्रश्न है, पौधों के विभिन्न अंग वनस्पतियां और जैविक अपशिष्ट कहलाते हैं, वो क्या कहलाएंगे? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, वह बायोम कहलाएंगे। अगला प्रश्न है, वनस्पतियों और जीवों का उल्लेख है, तो वनस्पति कौन सा है इसमें और जो है जीव कौन सा है? तो यहाँ पे देखेंगे वनस्पति पौधा हो जाएगा और जीव जो है जानवर होगा, तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, बायोलॉजिकल हॉटस्पॉट की मुख्य विशेषता क्या है? तो देखिए बायोलॉजिकल जो हॉटस्पॉट होता है उसमें जो है प्रजातियां प्रजा, जो प्रजातियां विलुप्त होती है उसी को उसमें शामिल किया जाता है। ठीक है, तो इस प्रकार इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, कुछ प्रजातियों की फिलहाल विलुप्तता की स्थिति जो है वो बायोलॉजिकल हॉटस्पॉट कहलाएगी। चलिए अगला प्रश्न है, मॉन्ट्रियल सम्मेलन जो कि उन्नीस सौ सतासी में हुआ था वह कौन सा बड़ा फैसला लिया गया था वहाँ पे? ठीक है, मॉन्ट्रियल जो सम्मेलन उन्नीस सौ सतासी में हुआ था उसमें से कौन सा बड़ा फैसला लिया गया था? तो उसमें लिया गया था फैसला कि विकसित देश जो है दो हज़ार तक पूरी तरह से सी एफ सी यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन उत्पादन पर प्रतिबंध लगाएंगे। ठीक है, तो इस प्रकार सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, ओजोन अपक्षय पदार्थों के विसर्जन को घटाने से संबंधित विशेष नियंत्रण रणनीतियों के तहत की गई वैश्विक समझौते को डैश अपनाया गया है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, मॉन्ट्रियल विज्ञप्ति के द्वारा। अगला प्रश्न है, इसमें से कौन सा स्तनधारी जीव मानव जनित मौसमी परिवर्तन के कारण विलुप्त हो चुका है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, ब्रैम्बल केई मेलोमिस। अगला प्रश्न है, रेड रेड डाटा बुक जिसे लाल सूची भी कहते हैं वह क्या है? तो लाल जो सूची है जिसको कहते हैं यानी रेड डाटा बुक जो है वह संकटग्रस्त पशुओं, पेड़ों इत्यादि का उसमें विस्तृत दस्तावेज वो है। ठीक है, किसमें जो है कौन से पशु जो है संकटग्रस्त श्रेणी में आते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, मॉन्ट्रियल संलेख जो कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल प्रोटोकॉल कहते हैं का लक्ष्य क्या है? तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का लक्ष्य है ओजोन अपक्षय तत्वों को कम करना। ठीक है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, क्योटो प्रोटोकॉल जो है किस वर्ष में प्रभावी हुआ था? तो क्योटो प्रोटोकॉल जो है वह किया गया था वर्ष दो हज़ार पाँच में, यह जो है प्रभावी सॉरी हुआ था। अगला प्रश्न है, दो हज़ार पंद्रह के संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन में बिल गेट्स ने स्वच्छ ऊर्जा क्रांति में तेजी लाने के लिए किस वैश्विक पहल की घोषणा की थी?
तो घोषणा कौन से पहल के किया गया था? वहाँ पे घोषणा किया गया था आ, मिशन अभिनव का, ठीक है, ये किया गया था बिल गेट्स के द्वारा, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? तो अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आपको मालूम होगा कि यह इंडिया के द्वारा ही किया गया था, तो इसमें सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, नरेंद्र मोदी के द्वारा। अगला प्रश्न है, बहुत सारे देश एक ऐसे प्रोटोकॉल का अनुसरण कर रहे हैं जो उन्हें कार्बन उत्सर्जन की मात्रा में कटौती करने को बाध्य करता है। यह प्रोटोकॉल कहाँ पर निर्धारित हुआ था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, क्योटो, जापान में। ठीक है, अगला प्रश्न है, क्योटो जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कब आयोजित किया गया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे में। अगला प्रश्न है, क्योटो प्रोटोकॉल की पहली प्रतिबद्धता अवधि 2008 में शुरू हुई थी और कब समाप्त हुई थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, 2012 में। 2008 में शुरू हुआ था और 2012 में जो है समाप्त हुआ था। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री की आबो हवा परिवर्तन परिषद में कितने सदस्य शामिल हैं? तो इसमें जो है 18 सदस्य शामिल होते हैं। अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार की नर्सरी स्कूल योजना किससे संबंधित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, युवा मन में पर्यावरण के प्रति जागरूकता पैदा करने से। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प आर्द्र भूमि यानी वेटलैंड के संरक्षण और चिरस्थायी प्रयोग हेतु अंतर्राष्ट्रीय संधि है? तो वह कौन सा है? वह है रामसर सम्मेलन, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, पर्यावरण अध्ययन के संदर्भ में सीईआर किसे संदर्भित करता है? तो सीईआर जो है यह सर्टिफाइड इमिशन रिडक्शन को संदर्भित करेगा। अगला प्रश्न है, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ रोशनी कम करते हुए या बंद करते हुए हर वर्ष अर्थ आवर यानी अर्थ आवर डे जो है के रूप में मनाया जाता है। तो वह किस लिए मनाया जाता है? तो वह मनाया जाता है स्थायी विश्व बनाने हेतु, स्थायी विश्व बनाने हेतु वैश्विक समुदाय को प्रोत्साहित करने के लिए। ठीक है, इसे आप याद रखेंगे, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, डैश 2016 में वर्ल्ड वेटलैंड डे के लिए विषय क्या था? यानी 2016 का जो वेटलैंड डे मनाया गया था, वर्ल्ड वेटलैंड डे, उसका जो है थीम क्या था? ठीक है, तो उसका थीम रखा गया था चिरस्थायी आजीविका। ठीक है, इसे आप याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, विश्व विश्व वेटलैंड दिवस यानी वेटलैंड डे हर साल कितने फरवरी को मनाया जाता है? तो वेटलैंड दिवस आपको मालूम होगा कि 2 फरवरी को मनाया जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारत का पर्यावरण यानी संरक्षण अधिनियम किस वर्ष जो है पारित किया गया था? तो इसे पारित किया गया था 1986 में।
इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, 2015 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन जो है कहाँ हुआ था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 2015 में पेरिस में हुआ था। अगला प्रश्न है, इसमें से कौन सिंगापुर में आयोजित वार्षिक राष्ट्रव्यापी पर्यावरण के प्रति जागरूकता तथा प्रत्यक्ष कार्यवाही को प्रोत्साहित करने वाला अभियान है? तो यह अभियान कौन सा है? यह है इको एक्शन दिवस। क्या है? इको एक्शन दिवस। अगला प्रश्न है, अप्रैल 2016 में राष्ट्रीय हरित अधिकरण ने डैश को बचाने के लिए अरुणाचल प्रदेश में प्रस्तावित जल विद्युत परियोजना के लिए दी गई पर्यावरण मंजूरी को निलंबित कर दिया। ठीक है, तो वह किसके लिए निलंबित किया था? तो वह निलंबित किया गया था आ, काली गर्दन वाले सारस के लिए। ठीक है, इसे आप याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, विश्व जलवायु सम्मेलन जो कॉप 21 जो कि 2015 में हुआ था के नाम से लोकप्रिय है, वह कहाँ आयोजित किया गया था? तो ऊपर ही मैं बता चुका हूँ, वह जो है पेरिस में आयोजित किया गया था। अगला प्रश्न है, ग्रीन हाईवे पॉलिसी 2015 का उद्देश्य क्या है? तो इसका जो उद्देश्य है वह है पर्यावरण अनुकूलन राजमार्गों के विकास को बढ़ावा देना। ठीक है, ग्रीन हाईवे पॉलिसी 2015। अगला प्रश्न है, कार्बन क्रेडिट से आप क्या समझते हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, यह अनुमति दिए गए कार्बन उत्सर्जन और वास्तव में कार्बन उत्सर्जन उत्सर्जित किए गए के आधार पर संस्था को सम्मानित किया गया क्रेडिट होता है। इसका कारोबार भी किया जा सकता है। तो इस प्रकार सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, 2015 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, पेरिस में। अगला प्रश्न है, जलवायु परिवर्तन पर ऐतिहासिक कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज यानी जिसको बोलते हैं सीओपी दो, सीओपी ट्वेंटी वन जो है 2015 में कहाँ आयोजित किया गया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, पेरिस में। अगला प्रश्न है, आईपीसीसी का पूरा रूप क्या है? आईपीसीसी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा intergovernmental panel on climate change, यानी सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, डैश प्रजातियां आईयूसीएन के वर्गीकरण में संकटग्रस्त प्रजातियों की श्रेणी में नहीं है। तो देखिए, जो जो प्रजातियां नुकसान देगा, ठीक है ना, जो यानी जो नुकसान पहुंचाने वाली प्रजातियां होगी वो आईयूसीएन के संकटग्रस्त प्रजातियों की श्रेणी में नहीं आएगा। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, जंगलों के संरक्षण और नए पेड़ों के रोपण हेतु लोगों में जागरूकता पैदा करने के लिए वर्ष 1950 में डैश द्वारा वन महोत्सव की शुरुआत की गई थी। ठीक है, तो 1950 में जो है किनके द्वारा वन महोत्सव की शुरुआत की गई थी? तो वह किया गया था के एम मुंशी के द्वारा।
अगला प्रश्न है, किस केंद्र मंत्रालय ने 2018 में ग्रीन गुड्स डीड्स अभियान शुरू किया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा। अगला प्रश्न है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए 5 जून। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न को देखते हैं। एनजीटी यानी एनजीटी का पूरा नाम क्या है, यानी एनजीटी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एनजीटी का फुल फॉर्म होता है वह होता है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। ठीक है, यानी सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी एनजीटी क्या है? तो एनजीटी जो है एक फास्ट ट्रैक कोर्ट है, याद रखेंगे क्या है, फास्ट ट्रैक कोर्ट है। अगला प्रश्न है, पारिस्थितिकी शब्द को सर्वप्रथम प्रतिपादित करने का श्रेय किसे जाता है? तो पारिस्थितिकी जो शब्द है उसको सबसे पहले किसने प्रतिपादित किया था? तो इसको प्रतिपादित किया था रीटर ने। ठीक है, रीटर ने, यानी रीटर को इसका जो है श्रेय जाता है। अगला प्रश्न है, पारिस्थितिकी निम्नलिखित में से निम्नलिखित के बीच पारस्परिक संबंधों का अध्ययन है। तो किसके बीच के संबंधों का अध्ययन है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, जीव और वातावरण के बीच के अध्ययन को ही क्या कहते हैं, पारिस्थितिकी कहते हैं। अगला प्रश्न है, पारिस्थितिकी तंत्र के दो घटक कौन-कौन से हैं? तो दो घटक कौन-कौन से होंगे, जैविक और अजैविक होंगे, यानी सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, विश्व पर्यावरण दिवस 2016 का नारा क्या था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, जीव, जीवन के लिए जंगलों का रुख करो। अगला प्रश्न है, विश्व पर्यावरण दिवस 2016 की विषय वस्तु क्या है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वन जीवन में अवैध व्यापार के लिए शून्य सहन। ठीक है, यानी सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन पारितंत्र का अजीवीय घटक है? तो यस, इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, क्लारेला। अगला प्रश्न है, किस पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह के बारे में कौन सी श्रृंखला सही है? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर देखेंगे, सबसे पहले उत्पादक आएगा, फिर उपभोक्ता आएगा, फिर अपघटक आएगा। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, जब हम बकरी का मांस खाते हैं, ठीक है, तो हम जो है कौन से उपभोक्ता कहलाएंगे? तो जब कोई भी बकरी यानी मांस खाएगा तो वह जो है द्वितीय उपभोक्ता कहलाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, पारिस्थितिकी तंत्र में तत्वों के चक्रण को क्या कहते हैं? तो इसके चक्रण जो है जैविक भूरासायनिक चक्र कहलाते हैं। ठीक है, जैविक भूरासायनिक चक्र, यानी सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, खाद्य श्रृंखला से अभिप्राय है इसमें से किसके द्वारा ऊर्जा अंतरण होता है? तो यह जो है ऊर्जा अंतरण एक जीव से दूसरे जीव में होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे अधिक स्थिर पारित-, पारितंत्र यानी पारिस्थितिकी तंत्र है? सबसे स्थिर परितंत्र कौन सा है? तो सबसे स्थिर परितंत्र महासागर होता है, याद रखेंगे। तो इस प्रकार हम लोग यहाँ पे 65 प्रश्न को यहाँ पे कंप्लीट सॉल्व कर लिए हैं। और यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे। और यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, दोस्तों से शेयर कीजिए ताकि उनको भी इसका फ़ायदा हो सके। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, मस्त रहें, पढ़ते रहें। जय हिंद।